अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? होपफुली आप सब खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक हैं। अच्छा, आज का जो vlog है मैं सुबह सुबह से स्टार्ट कर रही हूँ। फारिग हो गई थी काफ़ी टाइम पहले ही, लेकिन मुझे थोड़ा सा ऊपर Parlour में काम आ गया था और इतने बस मैं फ़्रेश होकर ही आई हूँ और ये सारे बच्चे आ भी गए हैं स्कूल से। एक वालेकुम सलाम, खुशी को छोड़ के बस एक आज इनकी है ना, कल इनकी पीटीएम है तो 11:45 पर ही आई थी, 11:30 पर इनकी हुई थी स्कूल से छुट्टी, तो तीनों ये साथ आ गई हैं।
अस्सलाम
अभी खुशी जो है वो स्कूल ही है, उसकी कोई पीटीएम वगैरह नहीं थी, वो दूसरे स्कूल में है, ये तीनों एक ही स्कूल में है। और लंच भी आज ही खा कर नहीं आई हैं। लंच नहीं खाया था क्यों?
लंच हुआ ही नहीं तो।
हाँ तो आज जल्दी, आज जल्दी हो गया होगा ना।
ग्यारह बजे तुम्हारा लंच होता है, ग्यारह बजे छुट्टी थी।
हाँ, लंच वगैरह की मैंने कुछ भी तैयारी नहीं की है, वो भी तैयारी करनी है। और कल जो है मैंने ये सारी शॉपिंग की थी। अच्छा, मैं जो है कल वीकली मार्केट गई थी और मुझे वहाँ पर इतनी प्यारी प्यारी चीज़ें मिली हैं और मेरे घर के पास ही लगता है तो फिर मैं चली गई थी। fabric वगैरह भी अच्छा मिल जाता है। ये मैंने इनाया का टॉप लिया था, बैगी स्टाइल में है, ये कलर भी बड़ा क्यूट सा है।
मैं मेरा भी दिखाओ।
इनाया का भी दिखाऊँ? हम्म, सेम है ना आपके?
मेरा मेरा
यहाँ ये ब्रॉच लग रहा है क्यूट सा।
हम दोनों के सिर्फ ऐसे है ना, बस कलर लगा है।
ये हाँ
आज तक वो मेरा ग्रीन है, आज का और है।
हाँ, इनाया का तो मैंने ये वाला लिया है। वैसे अभी किसी का भी है ना मैंने नाम नहीं रखा है, कोई भी पहन लेना है ना।
मैं ग्रीन लूंगी क्योंकि मेरे पास ग्रीन कलर की वो भी है।
अच्छा अच्छा अच्छा, ये मैंने एक ग्रीन ली थी, ये भी बिल्कुल सेम है, सेम प्रिंट है, कलर डिफरेंट है बस, बाकी के डिज़ाइन और प्रिंट जो है वो सेम ही है। तो मैंने दोनों की ये सेम टॉप ली थी और काफ़ी अच्छी हैं ये, fabric भी बहुत प्यारा है इनका, एकदम सॉफ्ट सी हैं बिल्कुल, है ना बुशरा? ये पहन लेंगी ना?
पहन लेंगे।
मैं जो इनके है ना काफ़ी सारे टॉप लाती रहती हूँ, लेकिन है ना ये वही पहनती हैं बस जो है ना कंफर्टेबल लगते हैं। ये मैंने कर्टेन का fabric लिया था, ये मुझे बहुत अच्छा लगा था, तो ये मैंने अपने Parlour के लिए लिया था ये। अब इसके कर्टेन जो है मैं तैयार करवाऊँगी।
माँ मेरी पैकिंग
बहुत अच्छा fabric है इसका भी, बहुत ज़्यादा एकदम शाइनी वाला fabric है, एकदम शाइनी शाइनी सा है इसका fabric और कलर भी बहुत प्यारा लग रहा है। और डार्क कलर के है ना मैंने इसलिए लिए हैं क्योंकि है ना Parlour में बहुत जल्दी गंदे हो जाते हैं, हाथ वाथ लगते रहते हैं किसी न किसी के, तो इसलिए मैंने ना डार्क कलर के लिए हैं। थोड़ा चेंज करूँगी क्योंकि बहुत टाइम पुराने हो गए हैं ना काफ़ी। मैं सोच रही थी थोड़ा सा अपडेट कर लेते हैं Parlour को। इत्तफाकन जो है ये मुझे मिल गए थे बस वीकली मार्केट में, मैं ऐसा है ना सोच के नहीं गई थी कि मुझे लेकर आने हैं, बस मुझे fabric दिखा और मैंने ये ले लिया। और इसका अर्ज़ भी काफ़ी लंबा है। और ये जो है ये भी मैंने वहीं से ही ली थी, ये है ऑर्गेन्जा, इसका बड़ा प्यारा सा कलर है, ब्लू कलर, कौन सा कलर बोलेंगे इसे हम, कलर भी इतने हैं ना अलग अलग शेड में आ रहे हैं कि कलर के नाम भी नहीं पता रहता, बस शेड अच्छे लगते हैं। क्योंकि पहले तो है ना सिंपल वही होता था कि नेवी ब्लू हो गया, रॉयल ब्लू हो गया, स्काई ब्लू हो गया, और अब जो है ना इतने कलर आ रहे हैं, थोड़ा स्मोकी टाइप का ब्लू है ये, बस यही बोल सकते हैं इसको। और इसका जो है मैं बनाऊंगी आयत इनाई की ड्रेसेस। इन्नू को बड़ा दिल चाह रहा है, जब से मैंने आयत की वो ड्रेस बनाई थी, हम शादी में गए थे ना, उसकी फ़्रॉक बनाई थी, तब से ही मैं उससे ज़िद कर रही थी, है इन्नू?
जी।
तब से ज़िद कर रही थी कि मम्मा मेरी भी एक फ़्रॉक बनाओ आप। और मैंने इसके अंदर लगाने के लिए लिया है, अंदर के लिए लाइनिंग, ये भी मैंने वहीं से ही ले लिया था। वैसे एक बात तो है कि जब वीकली मार्केट में जाते हैं ना तो जो सोच कर जाते हैं ना वो नहीं मिलता है, जो सोच कर नहीं जाता है ना वो चीज़ मिलती है, और मिलती भी बहुत अच्छी है, कभी-कभी तो बहुत ज़्यादा अच्छी और बिल्कुल रीज़नेबल प्राइस में मिल जाती है। तो अब देखते हैं इसकी कैसी ड्रेस बनाऊंगी। वैसे भी है ना शादियाँ बहुत सारी आ रही हैं, अब शादियों का ही सीज़न स्टार्ट हो गया है। ये ऑर्गेन्जा है मुझे थर्टी रुपीज़ पर मीटर मिली थी, तो बहुत सस्ती थी, मैंने चार मीटर ली थी और ये मुझे मिला था ट्वेंटी रुपीज़ पर मीटर। अब बताइए इतने सस्ते में क्या कर सकते हैं, इतने सस्ता मतलब जब कोई चीज़ मिलती है ना फिर मुझसे रुका नहीं जाता, क्योंकि मुझे आती है designing, dress designing का मुझे बहुत शौक़ है, तो फिर मुझसे नहीं रुका जाता, मैं लेकर रख ही लेती हूँ, फिर चाहे कभी भी रेडी हो चीज़। आप शॉप से लेंगे ना ऑर्गेन्जा को, प्लेन को, तो कम से कम हंड्रेड रुपीज़ पर मीटर पे देंगे। एक जो है मैंने अपना सूट का fabric भी लिया था, वेलवेट का fabric है, वो भी बहुत अच्छा मिल गया था, वो भी मैंने वीकली मार्केट से ही लिया था। और मेरे यहाँ पर बहुत अच्छी वीकली मार्केट लगती है, मतलब अच्छी का मतलब ये है कि वहाँ पर जो fabric या जो भी सामान मिलता है ना बहुत अच्छी हाई क्वालिटी में मिलता है, ऐसा लोकल टाइप का नहीं मिलता है। लगती तो यहाँ पर कई सारी हैं वीकली मार्केट, लेकिन जो मेरे घर के नज़दीक ही है ना वहाँ बहुत अच्छी क्वालिटी में मिलती हैं सारी चीज़ें। तो ये है जी जो मैंने fabric लिया था, और ये है ना वेलवेट के पीसेस हैं, ये रहे, कलर भी बड़ा प्यारा है इसका, सवा सवा मीटर के पीस हैं, मखमली वेलवेट है ये। कलर इसका ग्रे नहीं है, लेकिन वीडियो में ग्रे नज़र आ रहा है, ग्रे नहीं है, थोड़ा सा इसके अंदर है ना पिंक टोन है, ग्रे के अंदर ही पिंक टोन है, बहुत लाइट सी। ये मैंने ना तीन पीस लिए थे, एक ये है पीस, दूसरा एक ये है पीस और ये है पीस। तो ये तीन पीस लिए थे मैंने। साथ में मैंने designing के है ना लिए लिया था, ये भी fabric वेलवेट में ही है, इसका कंट्रास्ट इस पर अच्छा जा रहा था। और इस पर ना इस कलर का थोड़ा सा वर्क सा भी हो रहा है, प्रिंट भी आ रहा है इस पर इस कलर का थोड़ा सा, तो इस पर अच्छा लग रहा था, तो मैंने ये भी ले लिया था। ये भी वेलवेट ही है और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट वाली वेलवेट है ये। इससे मैं करूँगी इस ड्रेस की designing. और साथ में उन्हीं के पास मुझे ये मिल गया था स्टॉल, इसी के मैचिंग का ही इसका स्टॉल, और ये लगेगी इस पर designing, शर्ट पे इसकी इससे designing करूँगी मैं। अब कैसी करूँगी वो मुझे अभी आइडिया नहीं है। कटिंग करने बैठती हूँ जब मैं अपनी ड्रेस, तभी मुझे पता चलता है कि मुझे क्या करना है।
तो ये रहा और ये इसका स्टॉल बनेगा। बहुत ही प्यारी ड्रेस बनाकर मैं रेडी करूँगी इसकी। और अब जो है शादी फ़ंक्शन जो है इतने सारे आ रहे हैं तो है ना सर्दी भी आ रही है तो ये किसी न किसी शादी में पहना ही जाएगा। तो जब ये रेडी हो जाएगा और मैं इसे पहन कर जाऊँगी तो फिर मैं आपको इसको दिखा दूँगी कि कैसा रेडी किया है मैंने, या फिर उससे पहले भी दिखा सकती हूँ, पहनने से पहले भी रेडी करने के बाद। तो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, तभी मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेंगी और जो भी मेरी एक्टिविटीज़ हैं वो आपके साथ शेयर होती रहेंगी। मेरे पास सारे इतने सारे ड्रेसें हो जाती हैं ना, फिर मैं सोचती हूँ अब नहीं बनाने हैं बस, अब तो बिल्कुल भी नहीं बनाने हैं क्योंकि बहुत सारी हो गई हैं। लेकिन फिर अगर मैं कभी चली जाती हूँ कहीं पर और मुझे कोई अच्छी चीज़ मिलती है तो फिर मुझसे रुका नहीं जाता, फिर दोबारा मैं लेकर आ जाती हूँ। खैर ड्रेस तो है ना जितनी हो उतनी कम है। तो चलिए जो अभी जो है मैं बनाने जा रही थी लंच, मैं क्या बना रही हूँ वो आपको थंबनेल से ही पता चल गया होगा, तो चलो उसको बनाते हैं और साथ में मैं आपको रेसिपी भी दे देती हूँ। तो इस fabric की होगी मेरी ड्रेस डिज़ाइन और वो जो है उसकी होगी आयत इनाया की फ़्रॉक। प्यारी सी फ़्रॉक बनाऊँगी आयत इनाया तुम्हारी ब्यूटीफुल। क्या कर रहे हो तुम?
वॉलनट्स वॉलनट्स खा रहा है।
वॉलनट्स खा रहे हो? अब बस पूरी सर्दी जो है ना तुम्हारे वॉलनट्स चलेंगे, अभी से स्टार्ट हो गए हैं। और इन्हें ना सबसे ज़्यादा बस वॉलनट्स पसंद है। तो ये रही जी पाए और ये जो है बड़े के पाए हैं। तो हस्बैंड जो है वैसे ये कल लेकर आए थे बनवाने के लिए, लेकिन जब वो इन्हें लेने गए थे मुझे पता नहीं था और मैंने गली में ही आ गया था साग वाला, तो मैंने साग कटवा लिया था। अब वो कटा हुआ साग जो था वो ख़राब होना था, तो फिर मैंने सोचा चलो ये कल काम आ जाएंगे, आज मैं साग साग तो नहीं थी, मेथी की भुजी बनाई थी मैंने आलू डालकर। तो बस पहले मैंने कल वही बनाई थी, सबने वही खाई थी। और ये मैंने वॉश करके रख दिए थे, अच्छे से फ्रीज़ में रख दिए थे। अभी जो मैं इन्हें दोबारा वॉश करूँगी, ये बड़े के हैं तो इसलिए ज़्यादा हैवी होते हैं इनकी, और बकरे के जो होते हैं वो हल्के होते हैं। अच्छे दोनों ही बहुत ज़्यादा लगते हैं बनने के बाद। और पाए बने और इतने बड़े बड़े बर्तन यूज़ बनाए, ऐसा हो ही नहीं सकता। और ये जो है ना मेरे जहेज़ का कुकर है, ये इतना पुराना मॉडल हो गया है। अब जो है कुकर की इतनी ज़्यादा शेप्स आ रही हैं, बहुत प्यारी प्यारी, लेकिन बड़े वाले जो साइज़ के हैं ना वो बहुत ही कम यूज़ में आते हैं। तो मैंने कहा चलो काम तो हमारा हो ही जाता है। और ये अंदर से जो काला हो रहा है ना, ये बस पाए वगैरह बॉईल करते हैं या कोई भी चीज़ ऐसी बनती है ना तो उससे हो ही जाता है। ये पाए जो है हम इसमें बॉईल करेंगे और भगोने में जो है हम अपना मसाला तैयार करेंगे। तो पहले मैं इनको अच्छे से एक बार और वॉश कर लेती हूँ और इनको फिर उबालने के लिए रखेंगे। साथ में मैं आपको सारी रेसिपी दूँगी कि किस तरह से मैं बनाती हूँ। वैसे सबको आते ही हैं, सब अपने अपने तरीके से अच्छे ही बनाते हैं, लेकिन फिर भी मैं बना रही थी, मैंने सोचा चलो आपको रेसिपी भी दे देती हूँ। अच्छा जी, तो मैंने जो है पाए अच्छे से वॉश करके इसमें डाल दिए हैं और थोड़ा सा लेवल में ही पानी डाला है, वरना फिर है ना कुकर से बाहर निकलता है जब इसमें सीटी आती है। मैं इसमें डालूँगी नमक, मैंने नमक डाल दिया है और मैं डाल रही हूँ इसमें ये खड़ा गरम मसाला है, काली मिर्च है, लौंग है और बड़ी इलायची है तीन, और सारी मैं ना इसी में डाल दूँगी। इससे क्या होगा, इससे ना पाए के अंदर तक इसका फ्लेवर जाएगा। बाद में है ना मैं थोड़ी सी यहाँ पर हल्दी डाल रही हूँ। अच्छा, कुछ लोग जो है हल्दी डालते हैं बॉईल होने में, कुछ लोग डालते नहीं हैं। मैं डालती हूँ इसीलिए, जो नहीं डालता है वो ना डाले अगर आप मेरी तरीके से बना रहे हैं तो। लेकिन मैं डालती हूँ, इससे जो है ना अच्छे हो जाते हैं, थोड़ा ना पीला पीला सा टोन आ जाता है पाए का, वाइट वाइट सी बोटियाँ नहीं रहती हैं फिर। और साथ में मैं डाल रही हूँ तेज़ पत्ता। बस अब इनको अच्छे से मैं मिक्स करके और बस बॉईल होने के लिए रख दूँगी और एक बार फुल पर रख दूँगी। जब कुकर में प्रेशर आ जाएगा तो फिर मैं सिम कर दूँगी ना, तो फिर बहुत जल्दी बॉईल हो जाते हैं ये। तो बस एक साइड जो है हमने पाए बॉईल होने के लिए रख दिए हैं और इधर साइड पर मैंने जो है भगोना चढ़ा दिया है, इसमें ऑयल डाल दिया है। तो इतने हम जो है मसाला रेडी कर लेंगे अपना। तो मसाला बनाने के लिए मैंने जो है इधर चार प्याज मीडियम साइज़ के मैंने प्याज लिए हैं, उनका मैंने पेस्ट बना लिया है और साथ में मैंने लहसुन अदरक का पेस्ट ले लिया है और तीन प्याज मीडियम साइज़ की ही हैं, इनको मैं बारीक कट कर लूँगी। और मेरे हाथ जो है ये वाला ही नाइफ़ लगा हुआ है, इस तरीके के जो स्टील के होते हैं मुझसे नहीं कटता है इनसे, और ये लोहे के नाइफ़ है मेरे, तो इनसे है ना बहुत अच्छे से कट हो जाती है प्याज। तो मीडियम साइज़ के ही प्याज है, इन्हें हम ब्राउन होने के लिए कट करेंगे। तो ऑयल जो है वो हमारा गर्म हो गया है। सबसे पहले हम जो है प्याज ब्राउन कर लेंगे अच्छे से, जैसे हम कोरमे के लिए करते हैं सेम उसी तरीके से। और यहाँ पर हमारे प्याज भी ब्राउन हो चुकी हैं, तो सारे प्याज हम बाहर निकाल लेंगे। उसके बाद जो हमने प्याज का पेस्ट था वो डाल लेना है, साथ में लहसुन अदरक का पेस्ट ये मैंने बना के रखा हुआ है, तो इसको मैं बस अब आइडिया से ही डाल लूँगी। उसके बाद जो है मैं यहाँ पर डाल रही हूँ लाल मिर्च का पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, नमक, मतलब सिंपल नॉर्मल मसाले जो हमारे घर में होते हैं वही डालकर और थोड़ा सा पानी डालकर इस मसाले की अच्छे से भुनाई करेंगे। पहले थोड़ी सी तेज़ आंच पर करूँगी मैं, फिर उसके बाद सिम कर दूँगी तो बहुत स्लो स्लो आराम से भुनता रहेगा। और इधर जो है हमारे पाए भी लगभग एक घंटे के बाद बॉयल हो गए हैं और काफ़ी सॉफ्ट हो गए हैं। प्याज जो हमने ब्राउन की थी उसमें मैंने लगभग डेढ़ सौ के ग्राम के करीब जो है दही डालकर उसका भी पेस्ट बना लिया है। और जो हम मसाला भून रहे हैं बस उसी में ही डालकर एक बार और दस मिनट के लिए अच्छे से इसकी भुनाई करेंगे। उसके बाद जो है मैं यहाँ पर जितने भी पाए हमने बॉईल किए थे वो सारे इसके अंदर डाल दूँगी और ऊपर से डालूँगी मैं यहाँ पर गरम मसाला पिसा हुआ और साथ में बारीक कटी हुई हरी मिर्च, हरा धनिया और अदरक जो कि बहुत ज़रूरी हैं, इससे जो है और ज़्यादा अच्छे लगते हैं। थोड़े से जो है अदरक, हरी मिर्च और हरा धनिया बचा कर रखूँगी जो ऊपर से डालकर खाने के लिए हैं। बन गए हमारे बहुत ही टेस्टी पाए। और यहाँ पर जो है मैंने मंगाए हैं ये तंदूरी नान, क्योंकि मेरे यहाँ पर सबको तंदूरी नान पसंद है, मुझे भी पाए के साथ तंदूरी नान पसंद है। हस्बैंड नहीं खाते हैं तो उनके लिए मैं रोटियाँ बना दूँगी, बाकी हम सब के लिए, ये बच्चों के लिए, मेरे लिए ये आ गए हैं तंदूरी नान। अब जो है हम करेंगे लंच, सब खाना वगैरह खाएंगे, बाकी के काम हम करेंगे बाद में। मैं आ गई हूँ अभी Parlour में और मुझे अपने Parlour को करना है थोड़ा सा renovat, क्योंकि बहुत टाइम हो गया है इसको renovat किए हुए। कर्टेन जो है इन्हें भी चेंज करूँगी मैं अब की बार, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा पुराने हो गए हैं।
और मैं हर बार इन्हें इसलिए चेंज नहीं करती हूँ क्योंकि डार्क कलर के हैं तो मैंने सोचा चलो पड़े रहने दो। अब ये ओल्ड डिज़ाइन हो चुका है तो इसलिए अब मैं इनको चेंज करूँगी, दूसरे लगाऊँगी। सारा सामान मुझे यहाँ से निकालना है, सारी चीज़ें। और यहाँ पर ये दीवार पे आ रही है सीलन, जिसकी वजह से पूरा जो Parlour है वो ख़राब हो रहा है। मेरा कारपेट बिछा रखा है, इसको भी मैं चेंज करूँगी क्योंकि इसको बिछे हुए भी काफ़ी टाइम हो गए हैं। I think इसको बिछे हुए भी दस साल हो गए हैं। जो है मेरा सारा इधर ये सेटअप है और इस चेयर को भी लिए हुए दस साल हो गए हैं मुझे। अब ये थोड़ी ओल्ड लगने लगी हैं क्योंकि अब जो है बहुत प्यारी प्यारी चेयर चल रही है Parlour की। सोच रही हूँ इसको भी चेंज कर दूँ और अब की बार जो है मैं दो लूँगी क्योंकि मैं Parlour में अकेले ही वर्क करती हूँ तो मेरे लिए ना एक ही चेयर बहुत रहती है, वरना तो है ना अगर एक दो और हों करने वाले तो फिर दो चेयर तो कम से कम होनी चाहिए। फ़िलहाल मैं ही अकेले ही काम करती हूँ तो इसलिए एक ही रहती है। और फिर सबसे अच्छी बात यह है कि ये मैं नीचे रहती हूँ और ये ऊपर मैंने खोल रखा है। शैम्पू स्टेशन की चेयर लगा रखी है, सारे प्रोडक्ट्स कुछ यहाँ पर हैं, कुछ मैंने अलग से उठा के रखे हुए हैं। तो मैं सोच रही थी तो सारे है ना पेंट्स वगैरह हो जाएगा, यहाँ का सारा पेंट्स वगैरह करवाऊँगी मैं और फिर इसको दोबारा से renovat करूँगी तो थोड़ा सा नए लुक में आ जाएगा। बस अब जो है मैं इसको सारा खाली करूँगी। और बुशरा को बुलाया मैंने नीचे से हेल्प करने के लिए, बुशरा कराएंगी मेरी हेल्प है बुशरा। बुशरा मेरी।
आज की मेरी वो थी ना।
हाँ तो बस मैं अब जो है पूरा Parlour करूँगी खाली। जब ये खाली होगा तभी पेंट होगा, सारा renovat हो जाएगा तो फिर मैं आपको इसका पूरा लुक दिखाऊंगी अपने Parlour का कि कैसे रेडी कराया मैंने। तो इतने जो है पेंट वगैरह होगा, इतने मैं करूँगी dress designing. बस सारी चीज़ों को सब तरीके से मेंटेन करके चलना पड़ता है। तो I hope कि vlog भी आपको पसंद आया होगा। ऐसा है तो लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मिलती हूँ मैं अपने नेक्स्ट vlog में। अल्लाह हाफिज़।